तो hello friends, welcome to the channel Reena's kitchen Hindi. तो आज मैं बनाने जा रही हूँ chaulai ki sabji, chaulai ki bhaji। तो मेरे यहाँ पे तो इसको चंदलाई बोलते हैं और किसी किसी जगह इसको चौलाई बोलते हैं और कहीं कहीं चौराई भी बोलते हैं। तो ये कुछ इस तरह से दिखाई देती, बिल्कुल ग्रीन दिखाई देती है और किसी भी सब्जी वाले के पास आसानी से मिल जाती हैं। तो ये इस तरह से साफ़ की जाती है, इसकी जो पत्ती पत्ती है वो अलग की जाती है, फिर उसके बाद में इसको साफ़ करके इसकी कटिंग करके इसको बनाया जाता है। तो आज बनाना शुरू करते हैं chaulai ki bhaji। तो इसको एक बार साफ़ कर लेंगे। साफ़ करने के बाद इसको अच्छी तरीके से धो लेना है क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा मिट्टी आती है। तो इसको दो या तीन बार वॉश कर लें और वॉश करने के बाद इसकी कटिंग करनी है बिल्कुल बारीक बारीक। तो देखिए मैंने कटिंग करके रख ली है। तो आप चाहे तो इसको रफली भी काट सकते हैं, मोटा भी काट सकते हैं क्योंकि ये जल्दी गल जाता है। अगर आप एक बार chaulai ki bhaji खाएंगे, chaulai ki sabji बनाकर खाएंगे। तो यहाँ पे मैंने Ingredients ले लिए हैं, यहाँ आलू लिया है दो बड़े साइज़ के, प्याज और मिर्च और जितने भी मसाले डालेंगे वो। तो यहाँ पे मैंने गैस पे रख दी है कढ़ाई। तो एक बार आप chaulai ki bhaji खाएंगे तो दूसरी पालक, मेथी और दूसरी सब्जी खाना भी भूल जाएंगे। तो यहाँ पे गैस पे मैंने रख दी है कढ़ाई। इसमें ऐड किया करीबन वन टेबल स्पून ऑयल। तो ऑयल को होना देते हैं गरम। तो chaulai ki bhaji बहुत ही टेस्टी और बहुत ही डिलीशियस बनती है अगर आपको बिल, आप इसको बिल्कुल तरीके से बनाएं। तो यहाँ पे मैं हींग ऐड करने जा रही हूँ चौथाई चम्मच, इसी के साथ जीरा भी ऐड किया मैंने। तो chaulai ki bhaji अगर आप अपने बच्चों को बना कर दें तो अगर स्पाइसी कम खाते हैं तो बच्चों को बिल्कुल ग्रीन ग्रीन ही बनाकर खिलाएं तो बहुत ही अच्छी और बहुत ही टेस्टी बनती है और खाने में भी बहुत ही अच्छी लगती है। इसके सामने दूसरी सब्जियां भी फेल लगती हैं। तो देखिए जीरे को ज़्यादा जलाना नहीं है और इसको लगने देना है तड़का। तो तड़का लगने के बाद देखिए कलर भी चेंज हुआ है जीरे का। तो यहाँ पे मैं ऐड करने जा रही हूँ दो छोटी साइज़ की प्याज जिसको बिल्कुल बारीक काट लिया है। तो आप चाहें तो यहाँ पे लहसुन का प्रयोग भी कर सकते हैं, लेकिन मैं लहसुन ऐड नहीं कर रही हूँ। और इसको बिल्कुल चलाते रहना है प्याज को जब तक कि हल्का सा थोड़ा सा कलर चेंज ना हो जाए और इन इसका कच्चापन दूर ना हो जाए। तो देखिए मिनिमम एक मिनट तक तो इसको इसी तरह से चलाते रहना बिल्कुल हाई फ्लेम पर। और इसी के बाद मैं यहाँ ऐड करूँगी दो ग्रीन चिली बिल्कुल गोल गोल कटिंग करके, तो इसे भी फ्राई कर लेंगे।
तो साइड में देखिए प्याज का भी कलर थोड़ा सा हल्का सा गोल्डन सा होने लगा है। तो जब तक प्याज और ग्रीन चिली फ्राई होगी तो सबसे पहले हम इसमें ऐड करेंगे जो भी चौलाई और चौराई है। ये तीन तरह की चौलाई पाई जाती है, एक रेड कलर में आती है और एक छोटे पत्तों में आती है और एक बड़े पत्तों में। तो ऑफकोर्सली तो बड़े पत्तों में ही मिलती है ये। तो यहाँ पे आलू ऐड करने जा रही हूँ। आलू को पहले से कटिंग करके पानी में डाल दे ताकि इसका कलर वाइट ही रहे। और इसको भी बिल्कुल हाई फ्लेम पर चलाते रहना आलू को, ताकि आलू का कलर भी थोड़ा सा चेंज हो जाए। तो बिल्कुल इसको हाई फ्लेम पर ही फ्राई करना है आलू को। तो सबसे पहले आलू गल जाए या फ्राई हो जाए, इसलिए सबसे पहले नमक ऐड किया है यहाँ पे। और गैस की फ्लेम देखिए यहाँ पे तेज़ रखी है मैंने। तो थोड़ा थोड़ा सा कलर भी चेंज होने लगा है आलू का, ताकि इसमें जो पानी भी होगा आलू का तो वो पानी भी जल जाएगा और हल्के हल्के से गल भी जाते हैं। अगर हम आलू को तेल में पहले फ्राई करते हैं तो फ्राई हो जाते हैं हल्का सा। और अब हम इसमें ऐड करेंगे जो हमने चौलाई काट के रखी थी, बारीक काट के रखी है। आप चाहे तो इसको मोटी भी काट सकते हैं, बिल्कुल जल्दी गल जाती है चौलाई, तो इसलिए आलू को पहले पकाया है। और देखिए बिल्कुल बारीक कटिंग में की है और इसको धो लेना है दो से तीन बार पानी से। तो ऐड करेंगे यहाँ पे और एक बार इसको चला लेना है। तो ग्रीन वेजिटेबल तो जो हेल्थी लोग होते हैं वो ग्रीन वेजिटेबल खाना बहुत ही ज़्यादा पसंद करते हैं, जैसे पालक, मेथी, क्योंकि ग्रीन वेजिटेबल खाने से ही हमारी आँखों की रोशनी तेज़ होती है। तो यहाँ पे मैंने मिला लिया और अब मैं इसमें ऐड करूँगी दो रेड चिली, जो सूखी रेड चिली होती वो इसमें ऐड कर रही हूँ। पहले मैंने इसलिए नहीं डाली क्योंकि पहले डालने से ये जल जाती है और इसका फ्लेवर भी चेंज हो जाता है। तो यहाँ पे ऐड किए ग्रीन रेड चिली और एक बार मिला लेंगे। तो आप अपने बच्चों को इस तरह से बनाकर खिलाएंगे बिल्कुल ग्रीन वेजिटेबल। और ये chaulai ki bhaji बच्चों के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्थी और हेल्पफुल रहती है। तो इसको पकाने के लिए ढककर रखेंगे विद इन वन मिनट के लिए। तो बहुत ही अगर आप अपने बच्चों के लिए बनाते हैं तो इस स्टेज से हल्की सी और चौथाई चम्मच रेड चिली डालकर आप अपने बच्चों को खिला सकते हैं। तो यहाँ पे एक बार ढक्कन हटा लेंगे। तो देखिए बिल्कुल आलू भी फ्राई हो चुके हैं और चौलाई भी गल चुकी है यहाँ पे। तो एक बार मिला लेंगे इसको।
देखिए चेक करके बताती हूँ। देखिए आलू गल चुके हैं यहाँ पे, बिल्कुल कोई भी मसाला डाले बगैर अगर आप आलू को पहले फ्राई करते हैं तो यहाँ पे मैंने बीच में जगह कर दी है और इसमें ऐड किया है टमाटर। तो ऐड करने के बाद टमाटर के ऊपर ही हम डालेंगे जितने भी सारे सूखे मसाले हैं वो ऐड कर देंगे। तो सब्जी को बनाने का मेथड यही है कि जब हम नमक में पहले सब्जी को फ्राई करते हैं तो बहुत जल्दी बन जाती है। हल्दी ऐड की चौथाई चम्मच और धनिया पाउडर आधी चम्मच, रेड चिली मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ एक बड़ी चम्मच, क्योंकि मैं बनाने जा रही हूँ बिल्कुल स्पाइसी और मसालेदार चटपटी chaulai ki sabji. और इसके ऊपर कवर करके रखेंगे इसको करीबन 15 सेकंड के लिए, जब तक कि टमाटर मेल्ट ना हो जाए। तो कवर करना तो बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो यहाँ पे कवर कर दिया है मैंने। और गैस की फ्लेम को रखना है बिल्कुल ही कम, क्योंकि सारे सब्जी गल चुकी है, बस मसाला फ्राई होना बाकी है। तो यहाँ पे देखिए 15 सेकंड हो चुका है और टमाटर भी मेल्ट हो गए। तो एक बार इसको चला लेंगे, मिला लेंगे टमाटर के साथ, ताकि जितना भी मसाला है वो सब्जी में अब्जॉर्ब हो जाए। तो कलर भी चेंज हो गया है सब्जी का, बिल्कुल बनी है चटपटी मसालेदार स्पाइसी chaulai ki bhaji. अब आप यहाँ चाहें तो आलू कम भी कर सकते हैं, अगर आप कम लोगों के लिए बना रहे हैं तो आलू कम करके और वही recipe. और देखिए यहाँ पे टमाटर भी मेल्ट हो चुके हैं, मैं दिखाती हूँ आपको। ये प्रोसेस बहुत ही अच्छी प्रोसेस है। अगर आपको सब्जी गल जाए उसके बाद में अगर सब्जी बहुत ही जल्दी बनानी है, इस मेथड से बनाएंगे तो आपकी सब्जी बनेगी विद इन टेन मिनट या फिर फिफ्टीन मिनट। जो सब्जी आपके आधे घंटे में बनती है वो सब्जी आपकी बनेगी बिल्कुल फिफ्टीन मिनट में, और बहुत ही जल्दी मेथड से बनती है। और यहाँ ऐसे नहीं कि आलू बिल्कुल छोटे-छोटे काट के रखे हैं और उसके बाद में सब्ज़ी फ्राई की है, तो बिल्कुल ही इसी तरह से बनाई है तो बहुत ही जल्दी बनी है। तो एक बार बिल्कुल चलाते रहना जब तक इसका पानी सूख ना जाए, क्योंकि chaulai ki sabji बनती है सूखी। तो यहाँ पे देखिए मैं आलू चेक करके बताती हूँ मसाले के साथ, तो आलू गल चुका है बिल्कुल परफेक्ट। तो एक बार मिला लेंगे इसको। तो मैंने जो रे और चारों तरफ पानी भी, ऑयल भी सेपरेट हो चुका है यहाँ पे।
तो इसका सारा पानी जल चुका है और बिल्कुल मसाला फ्राई हो चुका है और सब्ज़ी भी बनकर रेडी है, बिल्कुल कलरफुल और बिल्कुल हेल्दी बनी है। ये बनी है बड़ों के बड़ों के हिसाब से सब्ज़ी बिल्कुल चटपटी, मसालेदार और बहुत ही डिलीशियस recipe chaulai ki bhaji. अगर आप अपने बच्चों को दें तो इसी तरह से ना दें, बिल्कुल कम चिली डालें। तो यहाँ पे मैं करने जा रही हूँ सर्विंग। तो इस सब्ज़ी को देखते ही तो मेरे मुंह में पानी आ गया। बहुत ही अच्छी और बहुत ही डिलीशियस चटपटी बनी है। और यहाँ पे गैस के फ्लेम को कर देंगे बंद और इसको सर्विंग करेंगे एक सर्विंग प्लेट में। तो आप इसमें से जो मैंने रेड चिल्ली डाली वो मैंने ओनली फॉर डेकोरेशन के लिए और डाली है, ताकि इसकी जो गार्निशिंग है वो अच्छी लगे, क्योंकि ग्रीन वेजिटेबल में धनिया तो डालना ऑफकोर्सली सही नहीं लगता, इसलिए तो मैंने इसी से गार्निश किया। आप इसको निकाल कर खा भी सकते हैं बाद में ऐसे ही सब्जी को। तो मैं दिखाती हूँ आपको बिल्कुल पास से क्लोज़अप शॉट इसका, बिल्कुल चटपटी मसालेदार बनी है। तो बड़ों के तो मुंह में देखकर आ जाएगा पानी। अगर आप अपने घर में बहुत ही हेल्दी सब्जियां बनाते हैं, हेल्दी वेजिटेबल बनाते हैं, तो एक बार इस recipe को आप ज़रूर ट्राई करें। तो वीडियो अच्छा लगे हो तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को ज़रूर दबा देना। तो बच्चों को अगर आप बना के दें तो इसी तरह से ग्रीन ग्रीन वेजिटेबल बना के दीजिए लॉकडाउन में, क्योंकि मेथी पालक तो हर कोई बनाता है, इस सब्जी को बनाना बहुत ही कम प्रिपेयर करते हैं। एक बार आप ज़रूर बनाइए और अपने घर वालों को बिल्कुल हेल्दी और बहुत ही डिलीशियस रेसिपीज़ बना बना कर खिलाइए। तो लग रही है ना बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस chaulai ki bhaji. और आपने आखिरी तक वीडियो देखा हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए कि आपके यहाँ पे इस सब्ज़ी को क्या बोलते हैं। मेरे यहाँ पे तो इसको चंदलाई बोलते हैं और आपके यहाँ पे क्या बोलते हैं मुझे ज़रूर बताना कमेंट बॉक्स में। और मिलती हूँ मैं आपसे नई और यूनिक recipe में। Bye bye, take care, stay home.